नमस्कार एंड वेलकम टूई स्मार्ट रेवडे चनल दूस्तों केंदर विद्याले के तरब से ओफिसेल नॉटिफिकेशन जारी हो चुगा है टीचर पदों के लिए के और इसमें एक तो पद निकाल लगया है टीचिंग सेक्टर के लिए और एक नॉन टीचिंग के लिए तो दोनों पदों को हम डिसकस करेंगे और इसमें 12 वाले भी इसमें अपलाई कर सकते हैं और 12 वाले किस पोश्ट में अपलाई करेंगे वो भी दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा ठीक है तो इसके लावा दोस्तों जो प्राइमरी टीचर है उनके लिए क्या बी सलेक्षन का वेटेज है यह यहाँ पर क्या रहने वाला है पूरा कंप्लेट इंफोर्मेशन दोस्तों आपको इस वीडियो में दी जाएगी तो वीडियो को पूरा देखीगा वीडियो आप सभी के लिए बहुत जादा इंपोर्डेंट यहाँ पर होने वाला है ठीक है तो अगर हम टोटल वेकेंसी की बात करें तो तो 13,404 जो है कुल पोश्ट यहाँ पर जारी किया गया है कह सकते हैं कि बहुत अच्छी खासी वेकेंसी दोस्तों आई हुई है और यह मौका आपको हाद से नहीं जाने देना जाए है जो भी candidate मतलब जो इसमें eligibility मागा गया है उस eligibility को पूरा करते हैं तो इस form को आपको जरूर यहाँ पर fill up करना चीए ठीक है सकते हैं stenographer great second की यहाँ पर 54 है computer science का यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर नीचे जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि बारववाले की पोस्ट में apply करेंगे तो देखिए फिल बारववाले की बात करें तो बारवव वाले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 12 वाले की बात करें 12 वालों के लिए सिर्फ यहाँ पर दोस्तों दो पोस्टों में अपलाई कर सकते हैं एक तो स्टेनोग्राफर ग्रीट सेकंड में जिसमें लेवल 4 के तहाँ आपको सेलरी मिलेगी, क्वालिफिकेशन 12 पास होना चाहिए और स्किल टेस्ट में आपका टैपिंग टेस्ट यहाँ पर किया जाएगा 50 MTS इंगलीज का होना चाहिए 65 MTS हिंदी का लिया जाएगा और डिक्टेशन यहाँ पर 10 MTS या 80 Watt पर मिनट के इसाब से यहाँ पर ट्रांसेक्शन यहाँ पर लिया जाएगा टेस्ट ठीक है इसके लाबा बात करें जूनियर यहाँ सेक्रेटरिल असिस्टेंट का इसमें लेबल 2 के थाहत आपको सेलरी मिलेगी और यहाँ पर दोस्तों 12 PASS होना चाहिए और यहाँ पर टैपिंग स्पीट जो है 35 Watt पर मिनट के इसाब से होना चाहिए इंगलिस का और हिंदी का 30 Watt पर मिनट के इसाब से यहाँ पर होना चाहिए यह टापिंग टेस्ट आपका स्किल टेस्ट जो है यहाँ पर कंडेट कराया जाएगा ठीक है और दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ यहाँ पर दी गई है वो यहाँ पर तयार किया जाएगा ठीक है इसके लावा दोस्तों हम बात करें रिटेन टेस्ट तो रिटेन टेस्ट यहाँ पर असिस्टन इंजिनियर से लेखे यहाँ पर एस्टेनोग्राफर ग्रेट सेकेंड का यहाँ पर जो एक्जाम जो है अच्छे से आपको read out कर लेना है ठीक है एक एक point आपको अच्छे से यहाँ पर check करना है ठीक है इसके लावा दोस्तों हम नीचे जाएंगे कैसे apply करना है तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है केंदर विद्धाले के official website पर जाके आपको registration बगरा करना होगा registration process चालू होगा तो दोस्तों इस पर विडियो बना के आपको बताऊंगा कैसे आपको registration करना है गलती मत करिएगा जल्द बाजी में समझ गया यहाँ पर दोस्तों फीस के बार में बता रखा कितने कितने फीस लगेगी अगर आप जिस post के लिए apply करेंगे एक और चीज आपको अलग अलग पोश्टों में form fill up कर सकते हैं एकी post में दो बार form मत fill up कर दीजेगा नहीं तो और reject कर दिया जाएगा समझ गया important date की बात करें तो 5 December से form चालू होगा online और 26 December 2020 तक form fill up किया जाएगा और written examination का जो है आपको KBS की website या अगर आपने इस चैनल को subscribe कर रखा है तो आपको इसके regarding कोई भी update आएगा तो आपको inform करा दिया जाएगा तो चैनल को subscribe करने के साथा notification बेल को ज़रूर प्रेस करके रखे ठीक है इसका पर दोस्तों हम बात करें primary teacher के लिए यहाँ पर क्या qualification है तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा primary teacher का जो वेतन है level 6 के तहट आपको दिया जाएगा इसके लावा दोस्तों यहाँ पर 30 year age limit जो है upper age limit 30 year यहाँ पर मांगा गया है लेकिन दोस्तों जो female candidate 40 वरस तक इसमें apply कर सकती है और बाकी जो CST है उसमें 5 साल का आपको पता है 5 साल तक यहाँ पर 35 वरस तक CST वाले apply कर सकते है और OBC वाले यहाँ पर 33 वरस तक यहाँ पर apply कर सकते है ठीक है all female के लिए यहाँ पर 10 वरस का age का relation यहाँ पर दिया गया है समझगे इसके लाव तो आप primary teacher के लिए form fill up कर सकते है या आपके पास senior secondary तो आपको होना चाहिए 50% passing mark साथ और 4 year bachelor या elementary education BEILED यहाँ पर होना चाहिए या आपके पास senior secondary यहाँ पर 50% passing mark साथ होना ही चाहिए 7 में 2 year का diploma in elementary special education होना चाहिए इसमें बात करें कि यहाँ पर दोस्तों आपके मन में यह स सकते हैं BID candidate can apply go through the selection process तक भी जा सकते है बट their inclusion in the panel based on merit will be subjected to the outcomes of the SLP and honorable Supreme Court तो Supreme Court के judgment का असाब से यहाँ पर होने वाला है तो अभी case जो है Supreme Court में चल रहा है BID के लिए और यह आपके मन में सवाल होगा पिछले बार जो वेकेंसिया आई थी KVS में उसमें BID वालो के लिए यहा पिछले बार जो है इस पार आप पिछले बार जो है दो साल से यहाँ पर सीटेट का एकजाम यहाँ पर convert नहीं करा गया था जिस करण से BID वालों को मुझा मिले था इस अ पर जो है B8 वाले जिन्होंने CET नहीं किया है CET दोस्तों कब CET नहीं किया है CET का एक्जाम यहां बन नहीं दिये है उनके लिए दोस्तों यहां बाहर का रास्ता दिखा दिये गए Primary Teacher तो होना जिए B8 किसा साथ CET का एक्जाम यहां पर Paper 1 जो है Qualify होना चाहिए तब ही आप Primary Teacher के लिए Elisable होंगे यहां पर Work कर पाएंगे समाज गया इसके लावा दोस्तों जो यहां पर दोस्तों पहले से मतलब जो CET का है जो एक्जाम है Paper 1 यह 26 मतलब Form भरने की Last Day तक पहले-पहले आपका होना चाहिए उसके बाद अगर आपने अभी Form Fill Up किया है CETAT वाला वो एक्जाम अभी होने वाला है यहां पर Work नहीं करेगा समाज गया तो वो आपका यहां पर काम नहीं होने वाला है पहले से जो आपने 26 दिसंबर से पहले-पहले CETAT Paper 1 कौलिफाई किया है वही Candigate Primary Teacher के लिए Elisable होंगे वही अपलाई कर पाएंगे समझ गये I hope दोस्तों इस चीज़ को आप समझे होंगे लेकिन अगर आप इसमें Fees बगरा जो आप Payment बगरा कर देते हैं वो Refund नहीं होगा यहां पर Clear Mention भी कर दिया गया है ठीक है अपको करने होंगे एक कोशन यहां पर एक मार्क्स का यहां पर दिया जाएगा मतलब 180 कोशन 180 मार्कस के होगा 180 मिनट आपको 3 घंटे का समय आपको मिल जाता है ठीक है Negative Marking की बात कहीं भी कहीं नहीं गई है Negative Marking आपको नहीं मिलेगा मतलब पेपर ही इतना यहां पर लेबल इसका हाई रहता है कि Negative Marking की जरूती नहीं पड़ती इसके लाओ दोस्तों हम बात करें यहां पर कोशन बता रखा है Part A Professional and Language से 20 कोशन जिसमें General English से 10 कोशन होगे और Hindi से भी 10 कोशन होगे इसी प्रिकार से Part 2 में General Awareness, Reasoning, Professionally इन कम्प्यूटर से 20 मार्क्स का हुआ है तो यहां पर 20 मार्क्स को अलग-अलग यहां पर बता रखा General Awareness and Current Affairs से 10 कोशन पिछले 6 मेने का करेंट अफेर यहां पर पूछा जाता है Reasoning Awareness से 5 कोशन पूछा जाता है Computer Literacy से 5 कोशन पूछा जाता है इस से प्रिकार से यहां पर आप देख सकते हैं तो बात करेंगे यहां पर written examination 180 मार्क्स हो गया उसमें आपने qualify कर लिया तो जो candidate यहां पर qualify कर लेंगे उनको दोस्तों यहां पर interview के लिए call के जाएगा जो आपका start marks का होने वाला है Demo Teaching 30 मार्क्स का है और Interview 30 मार्क्स का है तो यह total start marks का हो गया और यहां पर written test और यहां पर professional competency test के अधार पर ही आपका यहां पर merit दियार किया जाएगा जो written test है उसका weight is 70 लिया जाएगा और professional यहां पर competency test का यहां पर अधार जो है यहां पर 30 यहां पर लिया जाएगा 70 ratio 30 के यहां पर weightage के अधार पर ही final merit list यहां पर दियार किया जाएगा तो यही इसका ratio है दोस्तो 70 ratio 30 यहां पर लिया जाएगा ठीक है तो return test का 70 हो गया और यहां पर professional competency test का यहाँ पर जो है, त्विटीस यहाँ पर वेटे लिया जाएगा, ठीक है, तो इसी का अधार पर आपका merit बगरा, इस slabis बगरा, आपको दिहान से चेक कर लेना है, इसी slabis के अधार पर आपका जो exam जो है, यहाँ पर आपका, इससे related आपको question जो है पूछने जाएंगे ठीक है तो इसका pdf दोस्तों आपको वीडियो को description में telegram channel का link दिया गया है उसको join कर लेना है मैं दोस्तों इसका पूरा salivus वगरा दोस्तों मैं उसको upload कर दूँगा ताकि आप आसानी से सारी चीज़ें को यहाँ पर समासे गए ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद thanks for watching जहीं